ठीक है बच्चों, ठीक है, मेरी आवाज़ अगर क्लियर है तो एक बार बच्चों आप लोग वहाँ से ओके कर दें ताकि हम क्लास को कंटिन्यू फिर कर सकें। लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था, न्यूक्लियस तक डिस्कस कर लिया था बच्चों, करेक्ट। अब न्यूक्लियस के आगे हम लोग बात करेंगे कि आ, और से हमारे कौन-कौन से सेल ऑर्गेनल बच गए थे, उस पर हम लोगों को डिस्कस करना है। ठीक है, एक बार हमें बता दें कि आवाज़ सर क्लियर है, देन हम क्लास को कंटिन्यू कर सकें बच्चों। ओके, ठीक है, लास्ट लेक्चर में हमने न्यूक्लियस तक बात कर लिया था। अब जो अगला टॉपिक है हमारे डिस्कस करने जा रहे हैं, वो डिस्कस करने जा रहे हैं हम लोग बेटा लाइसोसोम। किसके बारे में हम लोग बात करेंगे? हम लोग बात करेंगे लाइसोसोम के बारे में। हेडिंग डालिएगा बच्चों, लाइसोसोम। लाइसोसोम की अगर हमारा बात करें बच्चों तो सबसे पहले डिस्कवरी की बात कर लेते हैं कि हु डिस्कवर लाइसोसोम। देखो बेटा, एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था Christian de Duve. Christian de Duve, ठीक है, इन्होंने डिस्कवर किया था, ही डिस्कवर लाइसोसोम। इन्होंने किस चीजों को डिस्कवर किया था बच्चों? लाइसोसोम को डिस्कवर किया था, करेक्ट। ये तो हिस्ट्री की बात हो गई कि लाइसोसोम डिस्कवर्ड बाय, आप साइंटिस्ट का नाम लिखेंगे क्रिस्टियन डी डुवे। अगर हम बात करें क्या लाइसोसोम प्रोकैरियोटिक सेल में प्रेजेंट होगा बच्चों? क्या ये प्रोकैरियोटिक सेल में प्रेजेंट होता है? योर आंसर इज नो। यहां पर ये बच्चों प्रोकैरियोटिक सेल में ये यहां पर क्या होता है बच्चों? एब्सेंट होता है। ओके, क्या ये यूकैरियोटिक सेल के अंदर प्रेजेंट होगा? क्या ये यूकैरियोटिक सेल के अंदर प्रेजेंट होगा? योर आंसर इज यस। ये आपको यूकैरियोटिक सेल के अंदर देखने के लिए मिलेगा। यहां पर ये बच्चों क्या होगा? प्रेजेंट होगा, करेक्ट। यहां पर एक्सेप्शन के तौर पे अपने को देखने के लिए मिलेगा किस चीजों के बारे में बेटा?
एक्सेप्ट वही आरबीसी सेल। देखो बच्चों, आरबीसी सेल के अंदर माइटो, जो आपका लाइसोसोम है वो देखने के लिए नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? मैं जब हम आपको माइटोकॉन्ड्रिया डिस्कस कर रहे थे पहले, सबसे पहला टॉपिक, तो हमने बताया था कि जगह की ऑक्यूपेशन की वजह से यहाँ पर क्या हो पाता है, जो जगह ऑक्यूपाई करता है उसकी वजह से क्या हो पाता है, यहाँ पर न्यूक्लियस या अदर सेल ऑर्गेनल भी नहीं प्रेजेंट होते, माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं होता। तो आरबीसी के अंदर सिर्फ और सिर्फ हीमोग्लोबिन ही प्रेजेंट होता है और भी कोई चीज़ वहां पर प्रेजेंट नहीं होते हैं। नाउ नेक्स्ट पॉइंट कि लाइसोसोम को हम लोग किस नाम से जानते हैं बेटा, लाइसोसोम का काम क्या होता है? लाइसोसोम को दो नाम से जाना जाता है। एक lysosome is also known as digestive bag, इसको हम लोग क्या कहते हैं बेटा, डाइजेस्टिव बैग कहते हैं। और दूसरा हम लोग इसको हम लोग कहते हैं सुसाइडल बैग। तो दोनों बात जरा सा लिख लेते हैं। Lysosome is also known as, lysosome is also known as, also known as, हम लोग इसको क्या कहेंगे बच्चों, इसको हम लोग कहते हैं डाइजेस्टिव बैग। क्या कहेंगे बेटा इसे हम लोग, डाइजेस्टिव बैग बोलते हैं। दूसरा हम लोग एक और नाम से जानते हैं, lysosome is also known as, हम लोग इसको कहते हैं सुसाइडल बैग भी। क्या कहते हैं बेटा, lysosome is also known as, also known as, हम लोग इसको क्या कहते हैं बेटा, सुसाइडल बैग भी बोलते हैं। दो बातें यहां पर क्लियर हो गई आपकी। ये दोनों सवाल बहुत अहम है AMU 11th entrance के लिए। ये दोनों सवाल कई बार पूछे जाते हैं कि which of the following is known as a digestive bag, which of the following cell organelle is known as suicidal bag. तो दोनों के बारे में जरा सा जान लेते हैं कि अगर कुछ नाम रखा गया है इसका, सुसाइडल बैग नाम रखा जाए या डाइजेस्टिव बैग नाम रखा जाए, तो कोई ना कोई इसके पीछे लॉजिक होगा, कोई ना कोई इसके पीछे रीजन होगा। तो चलिए बच्चों हम लोग रीजन को जरा बात करते हैं कि why it is known as digestive bag. देखो बेटा, लाइसोसोम कंटेन, अपने अंदर कंटेन करता है हाइड्रोलाइटिक एंजाइम को। लाइसोसोम कंटेन, ये कंटेन करता है किस चीजों को बेटा, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम को। हाइड्रो, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम को कंसिस्ट करता है। अब हाइड्रोलाइटिक एंजाइम में क्या-क्या हो सकता है बच्चों, तो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम के पास हो सकता है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें हाइड्रोलाइटिक एंजाइम में, तो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम में कई सारे एंजाइम यहाँ पर देखने के लिए मिल सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर प्रोटीनेज मिल सकता है देखने के लिए बच्चों, क्या मिल सकता है यहाँ पर, प्रोटीनेज देखने के लिए मिल सकता है। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कार्बोहाइड्रेज, कार्बोहाइड्रेज देखने के लिए मिलेगा बच्चों। यहाँ पर, यहाँ पर देखने के लिए आपको मिलेगा लाई, अ, लाइपेज, यहां पर देखने के लिए आपको मिलेगा लाइसोजाइम, यहां पर देखने के लिए आपको मिलेगा बेटा काइटिनेज। ये सारे एंजाइम देखने के लिए मिलेंगे। मैंने क्या कहा, यहां पर आपको देखने के लिए क्या मिल रहा है, प्रोटीनेज देखने के लिए मिल रहा है, कार्बोहाइड्रेट्स देखने के लिए मिल रहा है, लाइपेज देखने के लिए मिल रहा है, लाइसोजाइम और काइटिनेज। ये क्या है बच्चों, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है जो किसके अंदर पाया जाता है, लाइसोसोम के अंदर पाया जाता है। अच्छा, यहां पर याद रखिएगा कि ये जो प्रोटीनेज है बेटा, ये प्रोटीनेज किसको डाइजेस्ट करेगा बच्चों, ये help in the digestion of, यहां पर मैं बात कर रहा हूं किसके, यहां पर बात कर रहा हूं डाइजेशन की, ये कि किस किस चीजों का डाइजेशन कर सकता है। तो जो प्रोटीनेज है बेटा वो प्रोटीन का डाइजेशन करेगा। ये किस चीजों का डाइजेशन करता है बच्चों, प्रोटीन का डाइजेशन करता है। कार्बोहाइड्रेट्स का डाइजेशन करेगा बच्चों, कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन करता है, करेक्ट। जो आपका लाइपेज है वो किस चीजों का डाइजेशन करेगा, लिपिड्स का डाइजेशन करेगा, या लिपिड्स को हमारा आप क्या बोल सकते हैं बेटा, फैट भी बोल सकते हैं। जो लाइसोजाइम है वो किस चीजों का डाइजेशन करेगा बेटा, ये करेगा पेप्टिडोग्लाइकन का। किस चीजों का, पेप्टिडोग्लाइकन का डाइजेशन करेगा। अच्छा, पेप्टिडोग्लाइकन क्या होता है बेटा, बैक्टीरिया की जो सेल वॉल बनी हुई होती है, जो बैक्टीरिया की सेल वॉल होती है वो याद रखिएगा बच्चों किस चीजों का बना हुआ होता है, पेप्टिडोग्लाइकन का बना हुआ होता है। और जो काइटिनेज है वो किस चीजों को डाइजेशन करेगा बेटा, ये डाइजेशन करेगा आपके किस चीजों को, काइटिन को डाइजेस्ट करेगा। ये किस चीजों को डाइजेशन करेगा बेटा, काइटिन को। और काइटिन क्या होता है बेटा, जो फंजाई की सेल वॉल है, फंगी की सेल वॉल है, वो सेल वॉल किस चीजों की बनी हुई होती है बच्चों, वो बनी हुई होती है काइटिन की। आई होप आ रहा होगा दिखने में, हाँ करेक्ट, ओके। तो यहां पर हमने बात किया कि lysosome contain hydrolytic enzyme. Lysosome के पास क्या होता है बच्चों, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होता है। और उस हाइड्रोलाइटिक एंजाइम में हमने बात किया क्या क्या पाया जा सकता है। यहाँ पर प्रोटीनेज पाया जा सकता है, कार्बोहाइड्रेज पाया जा सकता है, लाइपेज पाया जाएगा, लाइसोजाइम पाया जाएगा और काइटिनेज पाया जाएगा। देखिए बेटा, प्रोटीन जो है, प्रोटीन जो है वो उसको डाइजेस्ट करने वाले जो एंजाइम होंगे वो प्रोटीनेज होंगे, ठीक है। उसी तरीके से कार्बोहाइड्रेट्स को पचाने, कार्बोहाइड्रेट को पचाने वाले जो डाइजेस्टिव एंजाइम हो गए डाइजेशन के लिए वो कार्बोहाइड्रे-, कार्बोहाइड्रेट्स होंगे। उसी तरीके से लिपिड को डाइजेस्ट करने के लिए जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है उसका क्या नाम है बेटा, लाइपेज नाम है। उसी तरीके से आपके पास क्या है बेटा, यहाँ पर आप अगर देखेंगे लाइसोजाइम है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल कि which of the following help in the digestion of, uh, क्या कहते हैं, पेप्टिडोग्लाइकन। पूछा जाता है कि कई बार कि बैक्टीरिया के सेल वॉल किस चीज की बनी होती है, तो पहली बात तो याद रखिएगा कि बैक्टीरिया की सेल वॉल किस चीज की बनी होती है बच्चों, bacterial cell wall is made up of peptidoglycan. याद रखिएगा ये एक पॉलीसेकेराइड है, कॉम्प्लेक्स फॉर्म है, इसे डाइजेस्ट करने में कौन मदद करेगा, लाइसोजाइम करेगा। जी हाँ, ये हाइड्रोलाइटिक एंजाइम के अंदर पाया जाता है और ये हाइड्रोलाइटिक एंजाइम कहाँ पाया जाएगा, लाइसोसोम के अंदर पाया जाएगा। अच्छा, ये जो लाइसोजाइम एंजाइम है बेटा, ये हमारे कुछ अमाउंट में सलाइवा में भी प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से हमारे माउथ में भी कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो होते हैं, बैक्टीरिया जो होते हैं, पैथोजन होते हैं, वो मारे जाते हैं, ठीक है। तो बैक्टीरिया की cell wall is made up of, क्या लिखेंगे जवाब आप यहाँ पर, पेप्टिडोग्लाइकन।
अच्छा, और उसके बाद peptidoglycan digestive enzyme is called as, क्या लिखेंगे यहाँ पर? लाइसोजाइम, ठीक है। लाइसोजाइम कहाँ प्रेजेंट होगा? हाइड्रोलाइटिक एंजाइम लाइसोसोम के अंदर। इसके अलावा कहाँ प्रेजेंट होगा बेटा लाइसोजाइम? लाइसोजाइम प्रेजेंट होगा आपके सलाइवा के अंदर। क्लियर? जो सलाइवरी ग्लैंड से सेक्रेशन होगा, क्लास टेंथ में माउथ का पहला टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे। उसी <coughs> सॉरी, उसी तरीके से यहाँ पर फंगी की सेल वॉल किस चीज की बनी होती है, तो आप क्या जवाब दीजिएगा? Fungi cell wall is made up of chitin. याद रहेगा, fungi cell wall is made up of, क्या लिखेंगे यहाँ पर बेटा आप लोग? काइटिन लिखेंगे। और काइटिन को डाइजेस्टिव एंजाइम क्या होगा बेटा? काइटिनेज होगा। क्लियर? होप यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा कि ये डाइजेस्टिव एंजाइम, ये हाइड्रोलाइटिक एंजाइम क्या होते हैं। सो चलिए जी, ओके, यहाँ पर फैजान कह रहे हैं हेलो सर कैसे हो? ठीक हो बेटा, थोड़ी सी तबीयत खराब हो गई थी इसलिए बीच में क्लासेस नहीं हो पाई थी, ठीक है, बट आज बेटर फील कर रहा हूँ तो क्लास के लिए आ गया। चलिए तो बात करते हैं यहाँ पर, ये होपफुली समझ में आ गया होगा आप लोगों को यहाँ पर, ठीक है। तो दीज हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, ये जो प्रोटीनेज है, कार्बोहाइड्रेज है, लाइपेज है, लाइसोजाइम है, काइटिनेज है, इन सब के अंदर एबिलिटी होती है डाइजेस्ट करने की किस चीजों को, किस चीजों को बेटा? प्रोटोप्लाज्म को। होप ये उतार लिया होगा आप लोगों ने, अगर नहीं उतारा है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों। चलिए हम बात करते हैं किस चीजों के बेटा, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम। ये जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है बच्चों, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम में हमने बात किया क्या क्या है बेटा? प्रोटीनेज है, कार्बोहाइड्रेज है, लाइपेज है, लाइसोजाइम है, ठीक है ना, काइटिनेज है। हैव एबिलिटी, इनके अंदर हैव एबिलिटी, इनके अंदर खासियत है, इनके अंदर कुवत है, इनके अंदर कैपेसिटी है टू डाइजेस्ट किस चीजों को बेटा? टू डाइजेस्ट प्रोटोप्लाज्म। किस चीजों को बच्चों? ये प्रोटोप्लाज्म को डाइजेस्ट करने की कैपेबिलिटी रखता है। अच्छा, जब प्रोटोप्लाज्म डाइजेस्ट हो जाएगा तो क्या सेल बचेगा? ऑब्वियसली सी बात है, सेल नहीं बचेगा। तो that's why it is known as, क्या कहेंगे बेटा? डाइजेस्टिव बैग। इसलिए हम लोग इनको क्या कहते हैं बेटा? That's why it is known as, यानी lysosome is known as, it is known as, क्या कहेंगे बेटा? डाइजेस्टिव बैग। इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं? डाइजेस्टिव बैग बोलेंगे, ठीक है। दूसरा हमने कहा बेटा कि इट हैव एबिलिटी, इसके पास एबिलिटी होती है किस चीजों की बेटा यहाँ पर, कि ये डाइजेस्ट कर सकता है किस चीजों को, प्रोटोप्लाज्म को, इसलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं बेटा? डाइजेस्टिव बैग बोलते हैं। दूसरा हमने कहा कि इसको हम लोग बोलते हैं सुसाइडल बैग। इसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों? सुसाइडल बैग बोलते हैं। तो why it is known as suicidal bag? देखो बच्चों, सिंपल सी बात है, when any pathogen When any pathogen enter inside the cell, जब भी कोई पैथोजन इंटर करता है, पैथोजन किसको बोलेंगे बेटा? Disease causing micro organism, disease causing microbes, microbes या माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होंगे उसे हमारा आप क्या कहेंगे बेटा? पैथोजन कहेंगे। Disease causing micro organism is called as pathogen. देखो जितने भी बाहर से आएंगे, ऐसा तो कोई जरूरी नहीं है कि जितने भी माइक्रोब्स बाहर से आएंगे फॉरेन मटेरियल के तौर पे वो सबके सब हमारे लिए नुकसानदेह ही हो, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। कुछ हमारे लिए फायदेमंद भी होते हैं, जैसे लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया हो गया, ठीक है ना, जैसे कि एजोटोबैक्टर हो गया, जैसे कि, आ, क्या कहते हैं राइजोबियम हो गया, ये सब हमारे लिए फायदेमंद है, तो इसे हम पैथोजन नहीं कहेंगे। लेकिन उसी तरीके से अगर आप देख लें कुछ अलग, जैसे कि for example mycobacterium tuberculosis which cause TB, आपको टीबी ट्यूबरक्लोसिस की डिजीज को क्रिएट करेगा। सल्मोनेला टाइफी आपको क्या करेगा बेटा? टाइफाइड क्रिएट करेगा, ठीक है ना। जैसे कोरोना का कोविड नाइनटीन वायरस, ठीक है ना, कोरोना वायरस खुद, तो ये सब क्या है आपके लिए पैथोजन है। समझ में आ रही बात है? या आपके बॉडी के अंदर आने के बाद आपको डिजीज क्रिएट करेंगे, तो disease causing micro organism is called as क्या कहेंगे बच्चों हम लोग उसे? पैथोजन कहेंगे। तो जब भी कोई पैथोजन हमारे सेल के अंदर इंटर करेगा, देखो मान लो कि ये आपके पास सेल है, मान लो कि आपके पास ये क्या है बच्चों, एक सेल है। तो सेल के अंदर यहाँ पर न्यूक्लियस प्रेजेंट है for example, other cell organelle भी प्रेजेंट है, माइटोकॉन्ड्रिया है यहाँ बच्चों, कुछ इस तरीके से। तो अब अगर आप गौर करोगे कि कोई भी पैथोजन इंटर करेगा तो वो अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटी को बढ़ाएगा, सिंपल सी बात है। जब भी कोई पैथोजन आएगा तो वो अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटी को क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, रिप्रोडक्शन करेगा, रिप्रोडक्शन करके हमारे बैरियर क्रिएट करेगा। हमारे किस चीजों को बैरियर क्रिएट करेगा बेटा? हमारे normal vital life process function के अगेंस्ट। ऐसे कंडीशन में हमें बहुत सारे सिम्टम्स देखने को मिलेंगे और फाइनली हम उससे अगर हार जाएंगे तो वी विल फॉल इल। खैर वो जब हम why do we fall ill discuss करेंगे क्लास नाइन्थ का टॉपिक, तो हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी हम समझते हैं यहाँ पर कि जब भी कोई पैथोजन इंटर करता है, मान लो कि ये बैक्टीरिया कोई है, यहाँ लाइसोजाइम बैठा हुआ, लाइसोसोम है यहाँ पर, यहाँ क्या है बच्चों अपने पास, ये लाइसोसोम है अपने पास, ये अपने अंदर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम को लेकर के भरा भरा हुआ बैठा हुआ है, ठीक है। अब ऐसे कंडीशन में कोई भी पैथोजन इंटर किया सेल के अंदर, तो लाइसोसोम के पास क्या है ऑप्शन कि अगर ये पैथोजन को छोड़ दे तो लाइसोसोम क्या करेगा, ये पैथोजन इंक्रीज करेगा नंबर को और बाकी के सेल ऑर्गेनल को क्या करेगा, डैमेज करेगा, ठीक है। अब ऐसे कंडीशन में लाइसोसोम क्या करेगा, इसे इंगल्फ कर लेगा, यहां पर इसे इंगल्फ करके इसके क्या करेगा, अपने हाइड्रोलाइटिक एंजाइम को जो कि, आ, डीएक्टिवेटेड है उसे एक्टिवेट करके उस पैथोजन को किल करेगा। जैसे ही ये एंजाइम एक्टिवेट होगा, जैसे फॉर एग्जांपल कि हमने कहा कि ये बैक्टीरिया था माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, माइक्रो बैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस ये बैक्टीरिया था बच्चों। अब ये माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जो बैक्टीरिया है, अगर ये आपके बॉडी के अंदर इंटर करे तो ये रिप्रोड्यूस करेगा और आपको टीबी क्रिएट कर देगा। तो वैसे कंडीशन में ये क्या करेगा, इसको मारना है अगर, तो सबसे पहले बैक्टीरिया है तो बैक्टीरिया के ऊपर क्या होगा बच्चों, सेल वॉल होगा। और बताओ बैक्टीरिया की सेल वॉल किस चीज की बनी होती है बच्चों? <clears throat> पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है, करेक्ट? आ रही बात समझ में? उसी तरीके से उसके बाद क्या होगा, सेल मेम्ब्रेन होगा। क्या सेल मेम्ब्रेन डाइजेस्टिव एंजाइम यहां पर सेल मेम्ब्रेन किस चीजों का बना हुआ होता है बेटा? लिपिड्स प्लस प्रोटीन का। अच्छा, कुछ जगहों पर आपको देखने के लिए मिलेगा लाइपोप्रोटीन का, तो बात वही है, लाइपोप्रोटीन भी लिखा हुआ हो तो घबराने की जरूरत नहीं है बच्चों। तो देखो कि क्या लाइसोसोम के अंदर जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम पढ़े थे हम, क्या वो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है यहां पर बैक्टीरिया के सेल वॉल को डाइजेस्टिव करने वाला एंजाइम है जिसका नाम लाइसोजाइम है? क्या प्रोटीन को डाइजेस्टिव करने वाला एंजाइम है यहां पर प्रोटीनेज जिसका नाम है? क्या लिपिड्स को पचाने वाला डाइजेस्टिव एंजाइम है जिसको क्या कहते हैं, लाइपेज कहते हैं? तो जैसे ही इस बैक्टीरिया के सेल वॉल को डाइजेस्ट करने के लिए यहां पर कौन सा एंजाइम होगा बेटा बताइए? बैक्टीरिया के सेल वॉल को डाइजेस्ट करने के लिए यहां पर अपने पास एंजाइम है लाइसोजाइम, ओके। और यहां पर लिपिड्स के लिए लाइपेज है बेटा, और प्लस प्रोटीन के लिए प्रोटीनेज है, है कि नहीं हाइड्रोलाइटिक एंजाइम के पास, यानी इस लाइसोसोम के पास है कि नहीं है? तो ये इस बैक्टीरिया को क्या करेगा, इसके ऊपर इंगल्फ किया इस बैक्टीरिया को, ये ग्रीन कलर का मान लो कि बैक्टीरिया है, तो इसके ऊपर इंगल्फ करेगा, इंगल्फ किया तो इसके ऊपर ये क्या करेगा, एंजाइम को एक्टिवेट करके छोड़ेगा। अब छोड़ा जैसे ही तो ये बैक्टीरिया क्या हो जाएगा, किल हो जाएगा। लेकिन इस एंजाइम की कैपेबिलिटी की वजह से, ये हाइड्रोलाइटिक एंजाइम की कैपेबिलिटी की वजह से ये लाइसोजाइम खुद भी मर जाएगा। अब ऐसा क्यों कर रहा है ये? अगर ये बस्ट करके छोड़ेगा तो बाकी के भी सेल ऑर्गेनल डैमेज हो सकते हैं, तो बाकी के सेल ऑर्गेनल को यहां पर डैमेज इसको नहीं करना है, बाकी के दूसरे सेल को बचाना है इसे। तो ऐसे कंडीशन में ये अपने ही हाइड्रोलाइटिक एंजाइम से खुद को मार लेता है। तो अगर फॉर एग्जाम्पल की कोई इंसान अगर खुद से ही क्या कहते हैं कि फंदे में लटका करके लटक जाता है तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, सुसाइड कहेंगे। तो ये भी अपने ही हाइड्रोलाइटिक एंजाइम से मर जा रहा है खुद अपने मर्जी से, तो इसे हम लोग क्या बोल सकते हैं, सुसाइडल बैग बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? क्लियर? तो हम लोग इसे क्या बोलेंगे बेटा, सुसाइडल बैग बोलेंगे।
क्लियर? तो लाइसोसोम के बारे में दो बातें याद रखिएगा, lysosome is also known as suicidal bag और lysosome is also known as digestive bag. Why it is known as digestive bag? Because it have contain hydrolytic enzyme which have capability to digest the protoplasm. That's why it is known as digestive bag. Why it is known as, uh, uh, suicidal bag? When the any pathogen is entered inside the cell, lysosome secrete their hydrolytic enzymes and kill those pathogens. But due to the uh, ex-, ex-, uh, secretion of hydrolytic enzyme, it kill itself. ये खुद को भी मार लेता है। That's why it is known as suicidal bag. Clear? Uh, okay. Sir, lipase is also known as pancreatic juice. देखो बेटा, पैनक्रिएटिक जूस के अंदर भी लाइपेज होता है, बिल्कुल। जो हमारा, आ, प्रोटीन के डाइजेशन के, का, फैट के डाइजेशन के लिए और प्रोटीन के डाइजेशन के लिए जो एंजाइम्स आते हैं वहां पर पेनक्रियाज में, स्टमक के, अ, स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो वहां पर पैनक्रिएटिक जूस के अंदर ही होगा, बिल्कुल होगा। Okay sir, lipase is also known as, sir cell organelle contain their, uh, materials are, cell organelles contain their materials are, क्या कहना चाह रहे हैं बेटा, मैं समझा नहीं, ठीक है ना। अनस कह रहे हैं सर B.Tech में 40 मार्क्स, अ, नहीं आ पाएंगे, क्या करूं? अब देखो बेटा, <laughs> आप जो है, अ, B.Tech वाले टीचर से, संदीप, अ, भैया से आप पूछिए, ठीक है ना, नितिन भैया से, अ, क्या कहते हैं, ललित भैया से पूछिए। B.Tech के क्वेश्चंस यहाँ पे मैं नहीं बता पाऊंगा कि B.Tech का क्या कट ऑफ जा रहा है। मैं बायो मेंटर हूँ, मुझसे नीट का सवाल पूछ लीजिए, 11th entrance को मैं टी-, अ, डील करता हूँ, तो उसके बारे में आप पूछ सकते हैं, ठीक है ना। तो B.Tech का सवाल आप अपने, अ, जो B.Tech से रिलेटेड टीचर है, जो मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री देखते हैं, उनसे आप सह-, अ, सहयोग लीजिए उनसे, ठीक है ना। मैं यहाँ पर आपको नहीं बता पाऊंगा ज़्यादा कुछ, ठीक है। अ, B.Tech, अ, देखो B.Tech का अगर बात करें तो मुझे जहाँ तक आइडिया है कि 40 मार्क्स पे तो AMU भी नहीं हो पाता बेटा, कंफर्म लिस्ट में अच्छे ब्रांच वगैरह नहीं मिल पाता है, तो नहीं आने का कोई सवाल नहीं होता। अगर आप लिख रहे हैं यहाँ पर कि B.Tech में 40 मार्क्स, तो थोड़ा अभी भी टाइम है आपके पास, मई जून में होता है B.Tech AMU का, तो आप थोड़ा सा इंप्रूव कीजिए खुद को, मार्क्स अच्छे आ जाएंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं आएंगे, ठीक है ना, पढ़ाई कीजिए। ओके, ऋषु शर्मा कह रही है कि, आ, कि sir, आ, the cell organelle contain their materials are, मैं समझ नहीं पा रहा हूं, आप दोबारा कमेंट कीजिए कि क्या आप कहना चाह रहे हैं। चले बच्चों आगे हम लोग बढ़े, तो यहाँ पर दोनों बातें क्लियर होगी कि why it is known as digestive bag, why it is known as suicidal bag, ठीक है ना। हाइड्रोलाइटिक एंजाइम में कौन-कौन से एंजाइम हो गए, ये बातें आपको अच्छे से याद रखनी है। प्रोटीनेजेस है, कार्बोहाइड्रेजेस है, लाइपेजेस है। प्रोटीनेजेस प्रोटीन को डाइजेस्ट करेगा, लाइपेजेस लाइपेज को डाइजेस्ट, लिपिड्स को डाइजेस्ट करेगा, या आप फैट भी कह सकते हैं। कार्बोहाइड्रेज कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करेगा, पॉइंट भी नोट, ये तो नाम से पता चल जाता है, आपको याद भी रह जाएगा। लेकिन दो ऐसे एंजाइम्स हैं जो कि याद रखने थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। एक तो peptidoglycan digestive enzyme is called as lysozyme, और दूसरा बेटा आपका कौन सा, आ, कि chitin digestive enzyme is known as chitinases. Chitin क्या है बेटा, फंगाई का सेल वॉल है। और लाइसोजाइम क्या है बेटा, आ, ये डाइजेस्ट करेगा पेप्टिडोग्लाइकन को, और पेप्टिडोग्लाइकन क्या है, बैक्टीरिया के सेल वॉल होते हैं। क्लियर? चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है अपना बेटा क्या चीज है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। हेडिंग डालिएगा बच्चों, E R, ईआर बोले तो बच्चों endoplasmic reticulum. Okay, endoplasmic reticulum से सबसे पहला सवाल जो पूछा गया है अभी 2021 में भी, मान लीजिए कि ये आपके पास क्या है बच्चों, एक सेल है और इस सेल के आपने देखा कि सेल के अंदर क्या होते हैं बच्चों, न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, जो हमने पढ़ रखा है न्यूक्लियस के बारे में ऑलरेडी। चलिए बच्चों, तो न्यूक्लियस के बारे में जरा सा जान लेते हैं कि न्यूक्लियस के आउटर मेम्ब्रेन से अराइज होता है बच्चों क्या, आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। पूछा गया है सवाल कि ER is arises from, ER कहां से अराइजेस होगा, तो ये न्यूक्लियस था, ये न्यूक्लियस का बच्चों आउटर मेम्ब्रेन है, ये न्यूक्लियस का क्या है बच्चों, आउटर मेम्ब्रेन है। अच्छा, न्यूक्लियस के आउटर मेम्ब्रेन से इनफोल्डेड ट्यूब्यूल्स अराइज होते हैं। क्या होते हैं अराइज यहां पर बच्चों, इनफोल्डेड ट्यूब्यूल्स अराइज होते हैं और उस इनफोल्डेड ट्यूब्यूल्स को हमारा आप क्या कहेंगे, हमारा आप कहेंगे इनफोल्डेड ट्यूब्यूल्स को ईआर कहेंगे। <coughs> सॉरी, तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, कोल्ड कफ हो गया है, तो इस वजह से बीच में खांसी वगैरह आ जा रही है। तो अगर देखें यहां पर बच्चों किस चीजों को हम कहेंगे, the ER is arise from, आप क्या लिखेंगे बेटा, ER is arise from, ER कहां से अराइज होगा, arise from outer membrane of nucleus, outer membrane of क्या बच्चों, न्यूक्लियस। न्यूक्लियस के आउटर मेम्ब्रेन से हम अराइज करेंगे किस चीजों को, अराइज होता है कौन बेटा, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो तरीके का होता है बच्चों। जिस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ट्यूब्यूल्स पे राइबोसोम के पार्टिकल प्रेजेंट होंगे, क्या प्रेजेंट होंगे बच्चों, राइबोसोम के पार्टिकल्स प्रेजेंट होंगे। ये जो छोटे छोटे डॉटेड लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहे हैं, this dotted like structure is called as, इसको हमारा आप क्या कहेंगे बच्चों, हमारा आप कहते हैं इसे ई राइबोसोम कहते हैं। क्या कहेंगे इसे हम लोग, ये है आपके पास राइबोसोम है ये। अच्छा, जिसके सरफेस पे मान लीजिए कि ये अभी बोर्ड है, इस बोर्ड की सरफेस अभी क्या है बच्चों, स्मूथ है। अब इसके ऊपर छोटा-छोटा अगर हम कंक्रीट को स्टिक कर दें तो ये सरफेस कैसी हो जाएगी, रफ हो जाएगी। तो due to the presence of ribosome their surface become rough, इसीलिए the tubule of ER which contain ribosome is called as RER. RER बोले तो बच्चों रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, क्या कहेंगे, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहेंगे इसे बच्चों। अच्छा, ये वाला सरफेस अगर देखेंगे, ऐसा नहीं कि नीचे वाला सरफेस स्मूथ होता है, मैंने बना दिया है, लेकिन ये वाला सरफेस अगर देखेंगे आप तो ये क्या है बच्चों, इसके ऊपर राइबोसोम के पार्टिकल्स नहीं है। तो यानी the tubule of ER which do not contain ribosome particles, due to the absence of ribosome their surface become smooth, so they are known as SER. SER बोले तो बच्चों smooth endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum कहेंगे इसे। क्लियर आई बात समझ में? पहली बात कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अराइज कहां से होता है? Endoplasmic reticulum is arises from कहां से बेटा? Outer membrane of nucleus. The tubule of, आप ये समझ लें कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते कितने टाइप के? दो टाइप के, एक है आर ई आर और दूसरा है S E R. R E R किसको कहेंगे? The tubule of E R which contain ribosome particle is called as R E R. Due to the presence of ribosome their surface become rough, so that's why it is known as rough endoplasmic reticulum. The tubule of ER which do not contain ribosome is called as SER, smooth endoplasmic reticulum. Due to the absence of ribosome, their surface become smooth, so they are known as SER, smooth endoplasmic reticulum. Clear? ये जरा डायग्राम आप लोग ड्रॉ कर लीजिए बच्चों। कहता है, आ, ओके, यहाँ पर इशू समा the cell organelle that contain their genetic material are. देखो बेटा वेरी गुड, ये सवाल अच्छा था, मैंने बताया भी आपको कि वो सेल ऑर्गेनल जिसके पास अपना जेनेटिक मटेरियल होता है, अपना जेनेटिक मटेरियल दो सेल ऑर्गेनल के पास है बेटा, न्यूक्लियस के पास तो ऑब्वियसली सी बात है कि होगा ही, ठीक है ना। तो आपसे अगर सवाल पूछा जाए कि, आ, the cell organelle which contain genetic material, इनमें से किसके पास जेनेटिक मटेरियल या डीएनए कहाँ होता है, तो आप सीधा आंसर लगाएंगे न्यूक्लियस। लेकिन पूछा जाएगा कि the cell organelle which contain their own genetic material, तो दो है, एक तो बेटा क्लोरोप्लास्ट है, उसके पास भी own DNA and own ribosome होता है, और दूसरा है बेटा माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया और chloroplast contain their own genetic material and own ribosome. ये मैंने क्लास में भी डिस्कस कराया है जब आपको माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट पढ़ा रहा था। तो यहाँ पर पॉइंट भी नोटेड, ये भी याद रखिएगा कि राइबोसोम के पास जो वहां पर, आ, उनके पास अपना राइबोसोम और अपना जेनेटिक मटेरियल डीएनए होता है, वो डीएनए सर्कुलर होगा और राइबोसोम कैसा होता है बेटा, सेवेंटी एस टाइप होता है। चलो मैं इसको लिख ही देता हूं मैं आपको। देखो सेल ऑर्गेनल में बेटा माइटोकॉन्ड्रिया और दूसरा है बच्चों क्लोरोप्लास्ट। माइटोकॉन्ड्रिया और chloroplast they contain their their own genetic material and own ribosome. इनके पास अपना जेनेटिक मटेरियल भी होता है और अपना राइबोसोम भी होता है। देखो बेटा, जो जेनेटिक मटेरियल यानी डीएनए होगा इनका, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, वो कैसा होता है? सर्कुलर होता है, ये भी याद रखिएगा। वो कैसा होता है बच्चों? और जो राइबोसोम होगा वो भी कैसा होता है बच्चों? वो होता है स्मॉल राइबोसोम, यानी कि सेवेंटी एस वाला, एस फॉर स्वेडबर्ग यूनिट या सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट। ठीक है बच्चों, यहाँ तक समझ में आ गई बातें यहाँ तक? चलिए अब उसके बाद यहाँ पर आ, सर लाइपेज पेनक्रिएटिक जूस में, हाँ बेटा लाइपेज पेनक्रिएटिक जूस में बिल्कुल होता है, ठीक है ना, तभी तो वहाँ पर लिपिड का डाइजेशन हो पाएगा। समझ में आ रही बातें? अगर लाइपेज नहीं होगा तो बाइल जूस से इमल्सिफाइड जो फैट है, जिसे हम लोग मीसेल सेल्स बोलेंगे, वो कैसे फैट डाइजेस्ट होगा? तो ऑब्वियसली सी बात है, पेनक्रिएटिक जूस के पास प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम भी होते हैं, फैट डाइजेस्टिव एंजाइम भी होते हैं और कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिव एंजाइम भी होते हैं। <coughs> ओके, आगे हम लोग यहाँ थे, हम लोग किस चीजों पे बेटा? ईआर पे। तो ईआर के बारे में जरा हम लोग बात कर लेते हैं कि ईआर के बाद और क्या-क्या खास बात है। सो देखो बेटा, द ईआर, ईआर को हमने कितने पार्टों में डिवाइड कर दिया है बच्चों? दो पार्टों में डिवाइड कर दिया गया। एक हुआ R E R, rough endoplasmic reticulum, और दूसरा हुआ बच्चों कौन सा? S E R. R E R किसको कहेंगे बच्चों? The tubule of E R, the tubule of E R which contain ribosome, जिनके पास राइबोसोम होगा, इज कॉल्ड एज, क्या कहेंगे बच्चों से हम लोग? आर ई आर कहेंगे, rough endoplasmic reticulum. Due to the presence of ribosome, due to the presence of ribosome, their surface become rough. इसकी सरफेस कैसी हो जाती है बच्चों? रफ होती है। एसईआर की बात करें तो the tubule of ER, The tubule of ER which do not contain ribosome called as, क्या कहेंगे बेटा, SER कहेंगे उसे, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्या कहेंगे इसे बच्चों हम लोग? SER कहेंगे, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, क्योंकि इसके ऊपर क्या है, राइबोसोम नहीं है। Due to the absence of ribosome, due to absence of ribosome, their surface become smooth. उसकी सरफेस कैसी हो जाती है बच्चों? स्मूथ होती है। समझ में आ रही बातें? यहां पर मैंने क्या कहा? ओके, पूछ रहे हैं व्हाट इज टिब्यूल, मिंटोरियन AMU। देखो बेटा, टिब्यूल वो होता है ये जो अराइजिंग है, ये अगर आप एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की देखेंगे तो ये है टिब्यूल, ये आप देख पा रहे होंगे, ये जो इस तरीके का इनफोल्डेड स्ट्रक्चर है, इस इनफोल्डेड स्ट्रक्चर को ये जो कर्व शेप में आपको दिख रहे हैं, ये जो कर्व शेप है इसको हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों? इसको हम लोग बोलते हैं टिब्यूल बोलेंगे। क्लियर? ओके, तो जिस टिब्यूल पे राइबोसोम होगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे? आरईआर बोलेंगे। जिस, जिस पे राइबोसोम नहीं होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे? एसईआर बोलेंगे। क्लियर? होपफुली नोट कर लिया होगा आपने। आगे बढ़े बच्चों। अब देखो बेटा, यहां पर अगर हम लोग बात करें कि आरईआर पे क्या होता है बेटा? आरईआर पे होता है राइबोसोम। आरईआर पे क्या होता है? राइबोसोम होता है। अच्छा, आप लोगों को पता है कि राइबोसोम को हम लोग बोलते हैं, it is also known as, it is also known as, हम लोग इसको क्या बोलते हैं बेटा? प्रोटीन फैक्ट्री बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे अपन? प्रोटीन फैक्ट्री बोलते हैं। तो मतलब कि राइबोसोम अगर जिसके पास होगा, क्या वहां पर प्रोटीन हो सकता है संश्लेषण, प्रोटीन का सिंथेसिस हो सकता है? ऑब्वियसली सी बात है। तो मतलब हम लोग लिख सकते हैं R E R help in protein synthesis. R E R किस चीज में मदद करेगा बच्चों? प्रोटीन सिंथेसिस में। <coughs> ये किस चीजों में मदद करेगा बच्चों? R E R help in the protein synthesis. R E R किस चीजों में मदद करेगा? प्रोटीन सिंथेसिस में मदद करेगा, क्योंकि इसके पास राइबोसोम है। ये बहुत अच्छा सवाल है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पूछा जाता है कि आरईआर हेल्प इन, ठीक है ना, तो RER help in the protein synthesis. दूसरा अपन पा, के पास है क्या बच्चों? एसईआर। तो कुछ ना कुछ तो काम होगा ना बच्चों।
एसईआर के पास राइबोसोम नहीं है, तो ये प्रोटीन का संश्लेषण नहीं करेगा, प्रोटीन का सिंथेसिस नहीं करेगा। बट, बट इसके पास क्या है बच्चों, आरईआर के पास, एसईआर के पास दो काम होता है, एनसीईआरटी बाकायदा लिखा है। SER help in lipid synthesis, ये लिपिड का, लिपिड बोल लो या इसे क्या बोल लो आप लोग बेटा, फैट सिंथेसिस बोल लो, ठीक है ना। तो एसईआर का फंक्शन क्या होता है बेटा, एसईआर हेल्प इन द, किसी तो बोलेंगे लिपिड सिंथेसिस और फैट सिंथेसिस। नोट करके थोड़ा सा एक बात यहां पर एडवांस है, लेकिन आप लोग पढ़ लीजिए। क्या SER also help in the SER also help in drug detoxification. SER और किस चीजों में मदद करता है बेटा आपके? ड्रग के डिटॉक्सिफिकेशन में मदद करता है। अब ड्रग का डिटॉक्सिफिकेशन क्या होता है बेटा? देखो हम और आप मोस्टली इंडिया वाले जितने भी है सब दवाइयों का इलाज, सब बीमारियों का इलाज करती है क्या? पैरासीटामोल। हमें कुछ भी होता है पैरासीटामोल खा लेते हैं, सर में दर्द है पैरासीटामोल, कुछ भी हुआ तो कहीं ना कहीं उस दवाई जो भी हम मेडिसिन खाते हैं या डॉक्टर का भी प्रिस्क्राइब दवा होता है वो भी हम खाते हैं तो उसके कहीं ना कहीं साइड इफेक्ट होते हैं। तो साइड इफेक्ट को ड्रग के यानी दवाई के साइड इफेक्ट को क्या करेगा, वो कम करेगा, यानी ड्रग के डिटॉक्सिफिकेशन में मदद करता है एसईआर। और साथ ही साथ यहां पर लिपिड का सिंथेसाइजेशन भी करता है। सवाल क्या पूछा गया है इससे ये बात याद रखिएगा। सवाल पूछा गया है कि the tubule of ER which contain ribosome is called as RER कहेंगे। दूसरी बार सवाल पूछा गया द ट्यूब्यूल ऑफ एसी, क्या कहते हैं, SER do not contain, SER के पास क्या नहीं होगा? ऑब्वियसली सी बात है SER do not contain ribosome, that's why they are the smooth endoplasmic reticulum. समझ में आ गई बातें यहां तक? फंक्शन याद रखिएगा, आरईआर के पास राइबोसोम है और राइबोसोम को हम लोग जानते हैं बेटा कि इसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोटीन फैक्ट्री बोलते हैं। तो RER help in the protein synthesis. और लिपिड किस चीजों में मदद करेगा बेटा? SER help in the lipid synthesis और SER also help in the drug detoxification. जो भी मेडिसिन, जो भी दवाई हम खाते हैं उस सारे दवाइयों का ये क्या करता है बेटा, साइड इफेक्ट को कम करता है। आई होप यहां पर तक क्लियर होगा सब लोगों का। ठीक है बच्चों, आगे बढ़े हम लोग, आगे बढ़े हम लोग। चलिए अगले एक टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। अगला टॉपिक और लास्ट टॉपिक है वो है हमारा वैक्यूल। वैक्यूल की सबसे पहले अगर हमारा बात करें बच्चों तो वैक्यूल कहते हैं किसको है समझ लीजिए। Inside the cytoplasm the non cytoplasmic area is called as क्या कहेंगे बच्चों से? वैक्यूल। मान लीजिए कि आपके पास एक सेल है, मान लीजिए आपके पास ये क्या है बच्चों, एक सेल है। इस सेल के अंदर यहाँ न्यूक्लियस होगा, न्यूक्लियस के बाहर साइटोप्लाज्म होगा यहाँ कुछ इस तरीके से। तो देखो बच्चों, जिस एरिया में साइटोप्लाज्म नहीं होगा, जो भी एरिया साइटोप्लाज्म से नहीं घिरा हुआ होगा, उस एरिया को अपन क्या बोलेंगे बच्चों? वैक्यूल। आई बात समझ में? Inside the cytoplasm the non cytoplasmic area is called as vacuole. Vacuole के लिए एक बड़ी अच्छी बात यह है, याद रखिएगा कि वैक्यूल जो होता है बच्चों, प्लांट सेल में, प्लांट के अंदर 50 टू 90% एरिया को कवर करता है, और जबकि ये एनिमल सेल में सिर्फ और सिर्फ 10 से 15% एरिया को कवर करता है। क्लियर बच्चों? <coughs> ओके सर, क्लियर है, ठीक है। एनसीईआरटी भी पढ़ा रहे हो ना सर? बेटा एनसीईआरटी ही पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना। एनसीईआरटी से जो थोड़ा सा एडवांस लेवल क्वेश्चंस आ जाते हैं बस उसे ही डिस्कस कर रहा हूँ मैं, ठीक है ना। मतलब एनसी आपका, आप ये मान के चलें, आप ये एकदम कंफर्म रहें कि 11th entrance में जितने भी क्वेश्चंस आएँगे वो इसी लेक्चर से, इसी नोट से आने। जिस बच्चे ने नोट्स पढ़ लिया, और ये मैं कोई आज मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं लगभग लगभग 12-13 साल से पढ़ा रहा हूँ मैं, ठीक है ना, बल्कि उससे भी ज़्यादा, ठीक है, कोचिंग इंडस्ट्री में, ट्यूशन वाली बातों को नहीं, मैं बहुत पहले जब मैं क्लास 11th में यहाँ आया था तब से मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो आपको मैं बता दूँ कि तब से लेकर के अब तक सारे, मतलब हर साल कम से कम नहीं कुछ भी तो, अ, 18 से 20-25 बैच पढ़ाता हूँ मैं 11th entrance के एवरी ईयर। तो आप ये यकीन माने कि जो पढ़ा रहा हूँ, जो नोट्स करा रहा हूँ, उससे सवाल एक भी बाहर नहीं आएगा। जहां पर एडवांस लेवल पढ़ाना है वो वहां पर मैं एडवांस लेवल भी पढ़ा देता हूँ, बता देता हूँ कि मोस्ट प्रोबेबली अगर क्वेश्चंस वहां से आता है तो आपके छूटे ना बच्चों के, ठीक है। और एनसीईआरटी तो प्योरली रख ही रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। तो आप बेफिक्र होकर के पढ़ाई करें, एक भी क्वेश्चन आपका, चाहे वो AMU का हो, चाहे वो जामिया का हो, चाहे वो बीएचयू का हो या अदर एंट्रेंसेस हो, ठीक है ना, जो 11th के लेवल पे, 10th के लेवल पे, नाइन्थ टेंथ के लेवल पे, वो छूटेगा नहीं, ठीक है। तो इसके लिए आप बेफिक्र रहें। तो प्लांट सेल में जो वैक्यूल होता है वो लगभग लगभग 50 से 90% एरिया को कवर करता है। इसीलिए बच्चों वैक्यूल में इतना, प्लांट सेल में वैक्यूल इतना बड़ा होने की वजह से, इतना लार्जर होने की वजह से उसके अंदर न्यूक्लियस की पोजीशन जो होती है वो फिक्स नहीं होती है प्लांट सेल में, वो कहीं भी हो सकता है, may be centre, may be peripheral. लेकिन एनिमल सेल में 10 से 15% एरिया को कवर करता है, 10 टू ओनली 15% को। तो वैक्यूल के छोटे होने की वजह से वहां पर वैक्यूल बहुत स्मॉल अमाउंट में एरिया को कवर करता है वहां पर, इसलिए न्यूक्लियस की पोजीशन एनिमल सेल में बिल्कुल फिक्स होती है। इट इज एनिमल सेल में जो न्यूक्लियस है वो always found at the centre, लेकिन प्लांट सेल में कोई जरूरी नहीं है। क्लियर?
चलिए आगे बात करते हैं कि वैक्यूल, बेटा पूछा गया सवाल है कि vacuole is surrounded by a membrane. Vacuole एक लेयर से, एक मेम्ब्रेन से बाउंडेड होता है, उस लेयर को कहते हैं बच्चों टोनोप्लास्ट। तो vacuole is bounded with a layer called as, उसे हमारा आप क्या कहेंगे बच्चों, टोनोप्लास्ट। बड़ा प्यारा सवाल है। Vacuole is bounded with a membrane is called as, क्या कहेंगे बच्चों? Okay sir, difference between the, uh, क्या कहते हैं कि साइटोसोल्स एंड साइटोप्लाज्म। बेटा साइटोसोल्स अलग चीज होता है, ठीक है ना, और साइटोप्लाज्म जो जेली फ्लूइड लाइक सब्सटेंस है आउटसाइड द न्यूक्लियस, उसको हम लोग बोलेंगे, ठीक है। तो और साइटोसोल्स के बारे में आपको पढ़ना नहीं है, आ, आप अगर कहें तो बता देता हूं मैं, ठीक है ना, तो उसके बारे में वैसे पढ़ना नहीं है आपको, तो क्लास लेंदी ना कराए। और अगर आप साइटोप्लाज्म के बारे में अगर हम बात करें तो जो आउटसाइड दी साइटोप्लाज्म न्यूक्लियस जो भी आपको लिक्विड दिखेगा, जेली विस्कस लाइट लिक्विड, उस लिक्विड को हम लोग क्या कहेंगे बच्चों, कहेंगे उसे हम लोग क्या बताइए, साइटोप्लाज्म कहेंगे, ठीक है। ओके, इसे उतार लें बच्चों जरा जल्दी से आप लोग। ओके सर, क्लास कब शुरू हुई? क्लास बेटा, अ, रियान सैफी पूछ रहे कि बेटा क्लास जो शुरू हुई थी आपकी आई थिंक, अ, 5:35 पे शुरू हो गई थी क्लास। हाँ exactly. Okay class, okay sir ठीक है। तो यहाँ तक उतार लिया आपने कि vacuole is surrounded by a membrane is called as. ये सवाल आया हुआ है बच्चों 11th entrance में ये आया हुआ है क्वेश्चन आपका कि vacuole is surrounded by a layer is called as, क्या कहेंगे बच्चों से हम लोग, टोनोप्लास्ट, ठीक है। अच्छा, न्यू, आ, जो आपने साइटोसोल्स के बारे में पूछा बेटा, याद रखना कि, आ, जो आउट इनसाइड द सेल पूरा जो लिक्विड सब्सटेंस होगा उसको हम लोग कहेंगे, उसके अंदर उसको हम लोग क्या कहेंगे, साइटोसोल्स कहेंगे। यहां पर क्या है, न्यूक्लियस के बाहर और सेल के अंदर जो लिक्विड सब्सटेंस है उसे हम लोग क्या बोलेंगे, साइटोप्लाज्म बोलेंगे। क्लियर? चलिए आगे बढ़े हम लोग बच्चों। सर मैं Diploma में कितने कट ऑफ पर हो जाता है, ऋषि शर्मा। देखो बेटा Diploma में डिपेंड करता है कि, आ, आपके कट ऑफ, अगर आपको Diploma ही करना है AMU से तो Diploma का जो कट ऑफ जाता है बेटा वो, आ, ब्रांच टू ब्रांच वेरी करता है। जैसे अगर आप, आ, क्या कहते हैं कि सीएस कंप्यूटर साइंस का देखेंगे, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉनिक्स देखेंगे, ठीक है ना, या सिविल देखेंगे, मैकेनिकल देखेंगे, तो इन सब का कट ऑफ थोड़ा हाई जाता है। अब आप लेदर देख लें, लेदर के से भी Diploma होता है AMU में, तो इन सब के कट ऑफ बड़े कम जाते हैं। तो आप ये मान के चले कि अगर आप Diploma भी आपको करना है एक अच्छे सीएस ब्रांच के साथ, क्योंकि Diploma भी करेंगे तो अच्छे ब्रांच के साथ करेंगे वहां पर, तो आप ये मान के चले कि एटलीस्ट आपको 50 प्लस रखने हैं मार्क्स, तो Diploma में आसानी से आप जिस भी ब्रांच में चाहेंगे उसमें मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको Diploma ही करना है तो कोई मसला नहीं है, वहां पर आप 50 प्लस रखें, आराम से आपका नाम कंफर्म लिस्ट में होगा, ठीक है। वैसे आप जितना भी मार्क्स लेके आना चाहे वो ज्यादा अच्छा है, आप टॉपर रहेंगे, ये चीजें। <clears throat> ओके, मिंटोरियन AMU पूछ रहे हैं कि सर टोनोप्लास्ट सिंगल और डबल। देखो बेटा ये सिंगल बाउंडेड सेल ऑर्गेनल है, मैंने लिखा ना कि vacuole is bounded with a layer, एक लेयर से बना हुआ है और ये बेटा सिंगल है। ओके, याद रखिएगा ये सिंगल है। ओके, सिंगल बाउंडेड है, डबल बाउंडेड नहीं है ये, ठीक है। डबल बाउंडेड में दो ही तीन सेल ऑर्गेनल के बारे में पढ़ना है, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट और न्यूक्लियस, ये डबल बाउंडेड होते हैं, तो परेशान नहीं होना है। उसके बाद लाइजो, राइबोसोम को छोड़ करके बाकी के सेल ऑर्गेनल जो है वो सबके सब क्या है, सिंगल बाउंडेड है, ठीक है। और राइबोसोम इकलौता ऐसा है जो कि कैसा होता है बेटा, कैसा होता है, मेम्ब्रेनलेस होता है, नेकेड होता है, उसके ऊपर कोई लेयर ही नहीं होती है। ओके, ये समझ में आ गया आप लोगों को। चलिए अब बात करते हैं हम लोग इसके बारे में बच्चों कि वैक्यूल का फंक्शन क्या है, कुदरत ने इसे बनाया क्यों है, प्लांट सेल में इतना ज्यादा दिया क्यों है, एनिमल सेल में इतना कम क्यों दिया है। देखो बेटा, अगर हम लोग वैक्यूल के फंक्शन की अगर हम लोग बात करें तो इसका जो फंक्शन होता है वो होता है स्टोरेज। अब ये स्टोरेज किस चीजों का करता है बेटा, ये स्टोरेज करता है टॉक्सिक सब्सटेंस का। ओके, अब अगर आप देखें तो एनिमल जो है वो अपने टॉक्सिक सब्सटेंस को time to time remove out कर रहा होता है through by the sweat, through by the क्या कहते हैं यूरिन, स्टूल। लेकिन प्लांट के केसेस में अगर देखेंगे आप तो प्लांट के केसेस में बेटा ऐसा नहीं है, प्लांट के केसेस में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। प्लांट स्टोरेज जो करेगा अपने टॉक्सिक सब्सटेंस को वो करता है बेटा वैक्यूल के अंदर। तो यानी हम लिख सकते हैं यहां पर कि in a plant cell the main function of vacuole is storage of toxic substance. In plant cell, plant cell के अंदर अगर हम लोग बात करें बेटा, the main function of vacuole, vacuole के अगर मेन फंक्शन की अगर हम लोग बात करें तो वैक्यूल का मेन फंक्शन क्या होता है बेटा, storage of toxic substance. अब प्लांट के लिए टॉक्सिक सब्सटेंस क्या है? हमारी तरह वहाँ पर यूरिया, यूरिक एसिड, यूरोक्रोम नहीं है। देखो कुदरत का निजाम कितना अच्छा है, जो चीज हमारे लिए टॉक्सिक है वो प्लांट के लिए फायदेमंद है, जो प्लांट के लिए टॉक्सिक है वो हमारे लिए फायदेमंद है। कोई भी चीजों को वेस्ट नहीं जाने दिया कुदरत ने। जैसे हमारे लिए यूरिया क्या है, आप we are ureotelic animals, we excretely chief, we excrete out chiefly urea as a urine. Urine के फॉर्म में हमारे अंदर सबसे ज्यादा क्या होता है, यूरिया होता है। यूरिक एसिड है, यूरोक्रोम है, अमोनिया है, बाकी चीजें भी होती है। लेकिन हमारे यूरिन में, हमारे बॉडी से हम लोग सबसे ज्यादा चीफली किस चीजों को एक्सक्रीट आउट करते हैं, यूरिया को करते हैं, इसलिए we are urotelic animals. Okay, तो हमारे लिए यूरिया हार्मफुल है, लेकिन प्लांट के लिए वो यूरिया क्या है, यूजफुल है। हमारे लिए कार्बन डाइऑक्साइड हार्मफुल है, अगर हमने ऑक्सीजन लिया, कार्बन डाइऑक्साइड बॉडी सेल्स के अंदर बना, वो कार्बन डाइऑक्साइड को अगर हम रिमूव आउट नहीं करें तो हमारे लिए वो क्या होगा, डेथ करा सकता है, टॉक्सिक सब्सटेंस है। लेकिन प्लांट में अगर कार्बन डाइऑक्साइड ना मिले तो वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकता है। उसी तरीके से अगर प्लांट का टॉक्सिक सब्सटेंस देखें तो वो प्लांट के लिए ऑक्सीजन क्या है, एज अ फोटोसिंथेसिस क्या है, वो प्रोडक्ट ही है और वो वेस्ट है उसके लिए। लेकिन हमारे लिए ऑक्सीजन कितना फायदेमंद है। उसी तरीके से प्लांट के लिए गम, रेजिन, टैनिन, ये सब लैटेक्स, ये सब क्या है, टॉक्सिक सब्सटेंस है, और हमारे लिए वो सब सारे फायदेमंद है। तो कोई भी चीजें वेस्ट नहीं जाता है नेचुरल, नेचर में। तो यहाँ पर देखिए कि प्लांट सेल्स के अंदर मेन फंक्शन क्या होता है वैक्यूल का, स्टोरेज ऑफ टॉक्सिक सब्सटेंस। ये स्टोरेज करता है किस चीजों को बच्चों, टॉक्सिक सब्सटेंस को। क्लियर? वैक्यूल कितने टाइप के होते हैं जरा सा इसके बारे में बात कर ले। चलिए sir, inner most layer of the anther wall is, Rishu Sharma, ये आप जो है आप रिप्रोडक्शन में जा रहे हैं बेटा, वहाँ पर सबसे इनर मोस्ट जो हो जाएगा वो टैपेटम हो जाता है। तो आप इसको रिप्रोडक्शन में ना लेकर के जाएँ, जब हम रिप्रोडक्शन देखेंगे तो वहाँ पर हम लोग देखेंगे कि क्या लेयर कौन-कौन सी होती है, तो आप इसके लिए बेफिक्र रहे, ठीक है, अभी आपको उसके लिए परेशान नहीं होना है। ओके, यहाँ तक समझ में आ गई बातें। कंप्यूटर साइंस के लिए आप मान के चले ना, सबसे हाईएस्ट जो कट ऑफ जाता है वो कंप्यूटर साइंस का ही जाता है बेटा, Diploma में भी। तो आप मान के चले कि वहाँ पर क्या होगा, आपका कंप्यूटर साइंस टफ, मतलब सबसे ज्यादा 50 प्लस आप रखेंगे तो आपका computer science without any waiting confirm list में नाम होगा, तो उसके लिए परेशान नहीं होना है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, अब वैक्यूल के टाइप की बात कर लेते हैं। Type of vacuole, type of vacuole. देखो बच्चों, चार तरीके का होता है। एक आता है बच्चों आपका कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल, दूसरा आता है बच्चों आपका सैप वैक्यूल, तीसरा आता है बच्चों गैस वैक्यूल, और चौथा आता है बच्चों आपका डाइजेस्टिव वैक्यूल। चलो एनसीईआरटी में ये मेंशन नहीं है, लेकिन इसके बारे में जानना जरूरी है क्योंकि सवाल इससे आया है। अब देखते हैं कि सैप वैक्यूल क्या काम करता है बेटा। सॉरी, पहले कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल देखते हैं। अब देखो बेटा, मान लो कि हमने आपके सामने ये बना दिया ओशियन, समंदर का है, इमेजिन करने में क्या जा रहा है बेटा, और इसके अंदर आप किसी मछली को डाल दे रहे हो फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। अब ओशियंस के पानी में, समुद्र के पानी में क्या है, वो खारा होता है, मेराइन वाटर है ना, उसके अंदर NaCl होगा, तो कंटिन्यूअसली NaCl यहां से अगर आप देखेंगे तो ये मछलियों के अंदर क्या है, कंसंट्रेशन कम होगा, नमक तो है नहीं उतना, तो कंटिन्यूअसली यहां से ये यहां तक मूव कर रहा होगा। अब जब ये ऐसे मूव करेगा तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा बताइए? ऐसे सिचुएशन में ये होगा कि NaCl जाने की वजह से cell will be rupture, continuously जा रहा है, सेल से निकलेगा ही नहीं, तो बेसिकली यहां पर सेल रैप्चर हो जाएगा। ऐसा नहीं होगा, ऐसा होता तो सारे समुद्र में, ओशियंस में, मैराइन वाटर में फिशेस या मैराइन एनिमल्स होते ही नहीं। अब ऐसे कंडीशन में जितने अमाउंट में वाटर यहां से आएगा, H2O आएगा लेकर के विथ सॉल्ट, उतना ही H2O को ये निकाल भी देगा। समझ में आ रही बातें? तो मतलब maintaining of water concentration level. Contractile vacuole क्या कर रहा है बेटा? ऑस्मो रेगुलेशन में मदद कर रहा है। क्या कर रहा है कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल? ऑस्मो रेगुलेशन में मदद कर रहा है। क्लियर? बस इलेवेंथ में आइएगा और डिटेल में पढ़ेंगे। अभी आप लोग बस इतना याद रखें, contractile vacuole help in the osmo regulation, मैंने एग्जांपल्स देकर के आपको बता दिए, ठीक है। सैप वैक्यूल का काम क्या है, इसको रब कर दूं बच्चों या आगे ही करते? सैप वैक्यूल का काम क्या है? आपने लीफ देखा है पौधे का? ऑफ कोर्स देखा होगा। अब अगर लीफ में देखेंगे बच्चों तो लीफ जो है वो एवरी ईयर, हर साल क्या हो रहा होता है, मार्च अप्रैल के मौसम में, जो अभी मौसम आ रहा है, इस मौसम में क्या करता है बेटा, अपने लीफ को डिटैच कर देता है। करता है कि नहीं करता है? देखा होगा। अब ये डिटैच क्यों करता है? आपने कभी सोचा है कि ये अपने लीफ, अपने ऑर्गन को क्यों निकाल के फेंक देता है? हर प्लांट देखा होगा आपने, पतझड़ का मौसम जिसको कहते हैं। <coughs> तो ऐसा क्यों होता है? देखो बच्चों, प्लांट पूरे साल अपने टॉक्सिक सब्सटेंस को स्टोर कर रहा होता है इसके अंदर।
क्या है ये? ये है वैक्यूल। ये क्या है बच्चों? और इसका नाम है सैप वैक्यूल। तुमने वो कहावत सुनी होगी कि जब पाप का घड़ा भर जाता है तो फूटता है, सुना है ना? तो मतलब इतने टॉक्सिक सब्सटेंस भर जाते हैं कि ये टॉक्सिक सब्सटेंस अब इस लीफ के लिए जानलेवा हो जाते हैं। और अगर प्लांट इस लीफ को खुद से अगर अपने ब्रांच से स्टेम से डिटैच ना करे, समझ में आ रही बातें, अगर खुद से प्लांट इसे डिटैच ना करे तो ये लीफ का टॉक्सिक सब्सटेंस जो है ये इस ब्रांच को भी हानिकारक पहुँचा सकता है। जैसे मैं आपसे कहूँ कि अगर डॉक्टर आपको, आपके भगवान ना करे अल्लाह ना करे कि आपको अगर यहाँ पर नाखून में किसी तरीके का इन्फेक्शन हो जाता है और आपको डॉक्टर कहे कि भैया नहीं आपको नेल्स को काटने पड़ेंगे या उंगली को काटना पड़ेगा, अदरवाइज उसका इन्फेक्शन हाथों पर भी फैल सकता है, तो समझदारी किसमें? नाखून को, इस नेल को, उस उंगली को कटवा देने में, नहीं तो इन्फेक्शन आगे की तरफ फैल सकता है। तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर बेटा कि अगर ये लीफ को डिटैच ना करे तो ये क्या हो सकता है, ये अदर ब्रांच पे भी यानी स्टेम से पूरे को खराब कर सकता है उसका टॉक्सिक सब्सटेंस। तो प्लांट क्या करेगा, इसे अपने से एवरी ईयर डिटैच कर देगा। तो मतलब detachment of a leaf in a plant in every year is a type of excretion. ये क्या है बेटा? एक्सक्रीशन का प्लांट के तरीका है। तो सैप वैक्यूल किसमें मदद करेगा बच्चों बोलो? एक्सक्रीशन में मदद करेगा। क्लियर? अब बात कर लेते हैं जरा गैस वैक्यूल के बारे में। आपने अमीबा तो देखा होगा, देखा है या नहीं देखा है? अरे सुना तो होगा अमीबा के बारे में। यूनिसेलुलर इरेगुलर ऑर्गेनिज्म है, एक्वेटिक है, प्रोटिस्टा के अंदर आता है, पानी के अंदर रहेगा। तो ये पानी के अंदर है तो यहाँ पर ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन लेवल ज्यादा, यहाँ ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन लेवल कम। तो आपने पढ़ा है कि मूवमेंट ऑलवेज हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ होता है, करेक्ट। तो यहाँ से इसके पास क्या है, गैस वैक्यूल है ये, और इस गैस वैक्यूल से ये क्या करेगा, एक्सचेंज ऑफ गैस करेगा। Exchange of gases occur by the gas vacuole. उसी तरीके से तो मतलब यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ क्या कि gas vacuole help in the exchange of gases और डाइजेस्टिव वैक्यूल। ये अमीबा है मान लीजिए, मतलब चलो आगे वाले पे ही पढ़ लेते हैं। अमीबा में ही एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन नहीं होता, इंट्रा सेलुलर डाइजेशन होता है। यहाँ पर अमीबा के पास डाइजेस्टिव वैक्यूल है। ये अमीबा का क्या है बच्चों, सीडोपोडिया।
अमीबा इस सीडोपोडिया से फूड को कैप्चर करता है। मान लो ये फूड है, कैप्चर किया, कैप्चर कर करके सीधा लेकर के कहा जाएगा बेटा, इसके अंदर, फूड वैक्यूल के अंदर। और फूड वैक्यूल इसे क्या करेगा बेटा, डाइजेशन में मदद करेगा। वैसे अमीबा में डाइजेशन हम अलग से पढ़ेंगे क्लास टेंथ वाले लाइफ प्रोसेस चैप्टर में। तो यानी हम लिख सकते हैं बच्चों क्या, digestive vacuole help in the digestion of fat, sorry fat नहीं फूड बेटा, डाइजेशन ऑफ फूड, खाने को डाइजेस्ट करने में ये क्या करेगा, मदद करेगा। ओके ए टू, ठीक है, यहां तक समझ में आ गई बात है। यहां तक कोई दिक्कत, कोई सवाल हो किसी को तो बताइए आप लोग मुझे। रैयान सैफी, ठीक है, डिलीट कर दिया मैसेज, चले कोई नहीं, बात करते हैं। अब यहां पर होता है आपका सेल चैप्टर कंबाइंड बेटा, ठीक है। अब हम कल के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, most expected question for the cell, ठीक है ना, उस सारे क्वेश्चन को हम लोग डील कर लेंगे, ठीक है। यहाँ तक आई होप। अब आप जाइए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाइए इलेवेंथ entrance के और पीवाईक्यू को कीजिए। अगर कहीं भी कोई डाउट आता है कि तो कल के क्लास में मैं पीवाईक्यू को भी लेकर के रहूंगा, ऐसा नहीं कि पीवाईक्यू नहीं रहेगा। उसके अलावा भी कम से कम पचास साठ क्वेश्चन हम एक घंटे के अंदर करेंगे, ताकि हमारे जितना भी टॉपिक है वो सारे के सारे कवर अप हो जाए और हम देख लें कि क्या हमने पढ़ा, ठीक है ना, क्या हमसे वो पीवाईक्यू हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। तो आप लोग से ये एक निवेदन है कि आप पहले घर से पीवाईक्यू करके अब आए, ठीक है, और साथ ही साथ यहाँ पर हम जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस लेकर के आएंगे उसको भी डिस्कस करेंगे। तो कल क्वेश्चंस करने के लिए रेडी रहिएगा और कमेंट करने के लिए कि क्या आंसर होगा सो, ठीक है। आज के लिए बच्चों इतना ही, ठीक है, फिर मिलते हैं।